गुद मॉर्निंग एवरीबन वेलकम टू आउनलाइन क्लास हम लोग इस कुरोना और बाट के लेकर हम लोग बहुत परिसान हैं लेकिन हम लोग वो तो पढ़ाई करनी हैं तो हम लोग क्या करेंगे घर बैठे पढ़ेंगे पढ़ेंगे और आपके करीम एकजाम भी आ चुकी है प्रीमिड एकजाम तो आप लोग को एकजाम तो देनी है इसके लिए आप लोग फिप्रेशन घर पे बैठके अच्छे तरह से करेंगे तो चलिए फिर हम देखते हैं कि आज हमें क्या पढ़ना है तो पहले आप लोग डेट मेंशन कीजिए वान एक टूटाउजन ट्व तो सब्हेट मैंट्स थि करेंब बड़ना है आज आज पहे जो टॉपिट वह एड़ घड़धो पार, प्रम्द बना जब लोग अन वह स्ब्रदना है तो चलिए, हम लोग देखते हैं कि add में हम लोग तो addition पढ़ चुके हैं, class 1 में भी पढ़े हैं, और class 2 में भी पढ़ना है, तो हम लोग को तो आहीं रहा है, फिर भी इसको क्या करेंगे, revision कर लेते हैं, revision करने से क्या होता है, कि यह याद आजाती है, कि जो हमें कैसे बनाना है तो चलिए, हम लोग देखते हैं, add, add में लेकिए, hundred, tens, और ones, यह तो आप लोग को मैं previous class में भी बताई थी, और फिर मैं hundred, tens, और ones के बारे में, मैं भी आप लोग को बता रहे हैं, तो चलिए, आप लोग पहले, अपना math, coffee, pencil, eraser, आप लोग शात में लेके बैठेंगे, और उसके बार, मैं यहां जैसे जैसे बताती, वैसे वैसे आप उसको क्या करेंगे, समझेंगे, और note down भी करेंगे, फिर उसी के रहा, आप लोग अपने copy में भी homework page नमबर जो दिया रहे हैं, उसको complete करेंगे, तो चलिए, हम लोग देखते हैं, hundred, tens, और ones, तो question number one देखेंगे, ठीक है, hundred, tens, once, okay, तो once क्या हो गया, hundred यह हो गया, tens और ones, ठीक है, तो यह हो गया, two, क्या हो गया, once, tens हो गया, six, और hundred हो गया, seven, okay, तो यहां, total क्या हो गया, seven, hundred, sixty, two, तो seven हो गया, hundred, six हो गया, tens, और two हो गया, ones, तो आप लोग यहां पे, hundred, tens, और ones, तो आप लोग देख रहे हैं, तो चलिए, फिर मैं आप लोग को add, बता रहे हैं, hundred, two digit वाला तो आप लोग बढ़ चुके हैं, क्लास्वर में, आज हम लोग three digit वाले add सिखेंगे, तो आले, hundred question number one, hundred, tens, once, three, six, two, four, two, one, okay, और इसको यह से मलकू क्या बलते हैं, यह से मलकू क्या बलते हैं, addition, यहन की plus, तो two और three, तो आप लोग को मैं standing line, fingers, इसके जरी में मताई हूँ, लेकिन आज आप लोग ऐसे भी देख सेकें, two के बाद कौन सा number आगा, three, तो यहां जो head कितना करना है, one, तो two और one को add करेंगे, तो three, यहां क्या लिखेंगे, three, चलिए six, six के बाद फिर हम आगे की तरह, तो six के बाद यहां two है, तो six के बाद two आगे, counting का आगे बढ़ेंगे, seven और eight, तो यहां लिखेंगे, eight, यहां three और four, ओके, तो three और four में जो है यहां पर, पहले आप लोग क्या करेंगे, three, तो three के बाद four digits आगे जागे, तो three, four, five, six, seven, तो यहां लिखेंग seven, ओके, आप लोग को दूए, इसमें में आ रही होगी, चलिए, तो यहां हो गया, इसको hundred, ten, और one को बता दिए, पुस्चा नमबर two, पुस्चा नमबर two में आप लोग बिखेंगे, hundred, ten, once, two, three, two, ओके, कि यहां देखेंगे, one, two, three, फिर यहां देखेंगे, zero, one, अब क्या देखेंगे, four, यहां क्या सेंबल देखेंगे, plus का, चलिए, अब हम लोग देखेंगे, यहां four है, okay, four को बाद three digits आपके बढ़ेंगे, four के बाद five, six, seven, उसके बाद दूपर काउंसा है, two, seven के बाद तो फिर two आगे हम बढ़ेंगे, eight and nine, यहां क्या देखेंगे, nine, चलिए, और देखेंगे, यहां three है, three के बाद आगे, फिर बाद बढ़ेंगे, यहां पर two है, तो थीर के बाद 2 आगे बढ़ेंगे तो थीर के बाद 4, 5 फिर 1 है, 5 के बाद 1 आगे बढ़ेंगे, तो क्या होगा? 6 चलिए यहाँ फिर देखिए 2 और 1 2 और 1 तो 2 एक आगे बढ़ेंगे, तो क्या हो जाएगा? 3 चलिए Question number हम 3 देखेंगे Question number 3 यहाँ देखेंगे Question number 3 में आपका यहाँ है 100 10s 1s 3 0 2 2 4 3 1 1 1 0 Okay? Semble कैसे करेंगे? Plus का चलिए अब हम इसको क्या करेंगे? Add करेंगे Add में देखिए 2 है Okay? 2 है 2 के बाद 3D heat है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं 1 2 Okay? और 3 है 1 2 3 अब सारे को क्या करेंगे? काम करेंगे 1 2 3 4 5 यहां क्या हो जागा? 5 अब हम बीचे देखेंगे 4 उपर क्या है? 10 में 0 है उसके बाद 4 है तो 4 तो पहले 5 4 है standing रहे 1 2 3 4 और उसके बाद क्या है? 1 1 तिसको सारे को क्या करेंगे? Count करेंगे 1 2 3 4 5 चलिए अब हम यहां 100 में आते हैं तो यहां पर 3 2 1 तो यहां पर क्या है? 3 तो 3 standing रहे देगे 1 2 3 फिर 2 है तो 2 1 2 फिर लाश्ट में 1 है 1 2 3 4 5 6 यहां लिदेंगे 6 ठीक है? तो आप लोग को यह तो मैं 3 डीजिट में आप लोग को add max समी जापल मैं बताई हूँ और आप लोग अपने page book निकालेंगे और page नंबर देखेंगे 69 69 में मैं एक और बता रही हूँ आप लोग देखेंगे जैसे यहां देखिए 100 question नंबर 4 okay 100 10 1 2 4 3 1 2 दूसके बाद 1 2 यहां पर 3 यहां सेंबल देखेंगे कैसे क्या देखेंगे last का ओके आप यहां देखेंगे यहां उपर में भी 3 डिजित है second में भी 3 डिजित है और last में 2 ही डिजित है हैना तो इसको चलब ही हम देखते है 2 है तो पाले टूसके देखेंगे fit 1 fit last में 3 1, 2, 3 अब शारूप क्या करेंगे count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 यहां क्या देखेंगे 6 चलिए next में देखेंगे 4 फिट 4 है standing line 1, 2, 3, 4 फिट 2 है standing line 1, 2 फिट 2 चलिए फिट शारूप क्या करेंगे count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यहां क्या लिख देंगे 8 अब 3 है ओके तो 1, 2, 3 फिप 1 1, 2, 3, 4 यहां हो जाएंगा 4 चलीए तो आप लोग देख रहा है कि हम add 3 digit वाले कैसे बना रहे हैं ठीक है तो चलीए आप लोग उन ट्राक्स में क्या करेंगे पहले आप लोग लिख लीजे 2 पेज नमबर 2 पेज नमबर 69 ओके आप लोग इसमें कितने सारे कम्प्लीट करेंगे ओके इसमें सारे 3 digit वाले ही add तो इसको क्या करेंगे सारे को कम्प्लीट करेंगे उसके आगे हम लोग जब ने क्लास में आएंगे अपके साथ तो हम पढ़ेंगे word problem तो जीतना मैं बताएं उसको क्या करेंगे note down करेंगे और समझेंगे और मैं जो own touch दी हूँ उसे आप लोग बिल्कुल अपने मैज सी कॉप्य में कम्प्लीट करेंगे तो चलिए आग के क्लास में बस इतना है